Hello trader, tomorrow thirteen of December 2022 के लेवल देख लेते हैं। Nifty Nifty अपने एट ई एम ए के ऊपर और ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर है। अगर ये कल गैप अप ओपनिंग देता है, अगर कल ये गैप अप ओपनिंग देता है, समथिंग अराउंड यहाँ पर अगर ये ओपनिंग करता है तो हम लोग यहाँ से लेके eighteen thousand five twenty two, five twenty two का लेवल एक रख सकते हैं। और यहाँ से अगर ये इसकी कैंडल एक नीचे क्लोज कर देगी तो हम लोग यहाँ से सी पी आर तक लेवल कर सकते हैं एक ट्रेड। और then C P R के अंदर कोई भी ट्रेड नहीं बनती है। और जब प्राइस एटीन फोर फोर्टी से एटीन फोर हंड्रेड तक रहेगा तो केवल ओनली स्कैल्पिंग होगी, स्कैल्पिंग या तो ऑप्शन सेलिंग हो सकती है, ऑप्शन बाइंग नहीं करूँगा मैं। नेक्स्ट फर्स्ट कैंडल जब यहाँ क्लोजिंग करेगी Nifty की, देन हम लोग इसका एक नेक्स्ट लेवल यहाँ तक देख सकते हैं। और करंटली ऐसे ही अगर ये ऊपर क्लोजिंग करती है, अगर अगर ऐसे ही Nifty गैप डाउन ओपनिंग करती है तो हम लोग यहाँ से इसका लेवल टारगेट रख सकते हैं। देन हम लोग सीपीआर में कोई भी ट्रेड नहीं करेंगे। और सीपीआर के बाद हम लोग नेक्स्ट सीपीआर के पहली दिन की पहली कैंडल अगर ग्रीन होगी, दिन की पहली कैंडल यहाँ पे ग्रीन होगी, तब हम इसका नेक्स्ट लेवल हम लोग ये टारगेट रख सकते हैं eighteen four hundred, eighteen four zero four. और उसके बाद then C P R के अबव निकलने पर हम लोग एटीन फाइव ट्वेंटी फाइव का लेवल एक रख सकते हैं। देन आपको मेजर बाइंग की प्रोबेबिलिटी मिलेगी। देन मूव करते हैं Banknifty पे। Banknifty में क्या लेवल बनेंगे? Banknifty आज काफ़ी अच्छा मूव था इसका। फ़िलहाल यहाँ पे एक सीपीआर का सपोर्ट लेके ऊपर उठा था। आज का ये था, ये आज एक बढ़िया कहा जाए, एक बढ़िया बाइंग थी पहली कैंडल में। यहाँ से हम लोग ट्रेड ले सकते थे क्योंकि ये Banknifty के ऊपर था। बैंक यहाँ से इसने मार्केट में ओपनिंग हुई थी और यहाँ पे जाके क्लोजिंग हुई। देन सीपीआर के ऊपर क्लोजिंग दी थी तो हम लोग बेझिझक यहाँ पर हम लोग बाइंग शायद बैठ सकते थे। देन हम लोगों को forty three six thirty six से सेवन फोर्टी तक का लेवल मिला था, अच्छे खासे पॉइंट मिल जाते। फिर उसके बाद साइडवेज मूवमेंट चला था।
और कल भी दिन साइडवेज मूवमेंट की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि जो टुडे का सीपीआर है वो then tomorrow CPR में अराउंड कोलैप्स है समथिंग। देन हम लोग लेवल पे आते हैं तो कल के लेवल क्या होंगे हमारे। कल का लेवल होगा अगर Banknifty gap down opening होता है, दिन की पहली कैंडल अगर ग्रीन होती है, दिन की पहली कैंडल अगर ग्रीन होती है, दिन की पहली कैंडल ग्रीन होती है, देन हम लोग फोर्टी थ्री फाइव थर्टी के लेवल तक एक ट्रेड ले सकते हैं। और देन यहाँ पे हम लोग केवल स्कैल्पिंग कर सकते हैं। स्कैल्पिंग का मूवमेंट होगा क्योंकि यहाँ पे कोई बेसिक ट्रेड नहीं होगी और ना ही सीपीआर के अंदर होगी। सीपीआर के अंदर कोई भी ट्रेड नहीं बनती है क्योंकि वो साइडवेज वी सीपीआर पैटर्न बन जाता है और ट्रेड तभी लें जब प्राइस एक्शन फॉलो करे। देन हम लोग यहाँ दिन क्या होगा, अगर सीपीआर के ऊपर क्लोजिंग देगा तो सीपीआर के ऊपर हम लोग forty three seven seventy five तक का लेवल एक देख सकते हैं। और सेवेंटी सेवन फाइव के ऊपर अगर कैंडल क्लोज करती है देन हम एक मेजर बाइंग की तरफ जा सकते हैं, मेजर बाइंग के साइड ट्रेड ले सकते हैं। और देन इसी के अकॉर्डिंग, इसी के रिवर्स अगर यहाँ ओपनिंग करता है, अगर गैप अप ओपनिंग देगा और उसके नीचे, अ, फर्स्ट कैंडल यहाँ पे अगर कहीं क्लोज करती है तो देन सीपीआर का टारगेट हम लोग रख सकते हैं, डायरेक्ट डायरेक्ट सीपीआर का टारगेट हम लोग देख सकते हैं। और सीपीआर के नीचे यहाँ पे साइडवेज सेलिंग होगी, साइडवेज सेलिंग ही होगी, ऑप्शन सेलिंग होगी क्योंकि साइडवेज मार्केट चलेगी, जा सकती है मार्केट, जा सकती है। लाइक मार्केट में प्रोबेबिलिटी होती है, नॉट श्योरिटी, बट प्रोबेबिलिटी और नॉलेज दोनों होता है। देन एनालिसिस आप अर्न कर सकते हैं। देन हम लोग ये लेवल, अ, इससे आगे सीपीआर के नीचे अगर यहाँ पे क्लोजिंग कहीं देता है, इस कैंडल के इस कॉलम के नीचे अगर क्लोजिंग देता है, देन हम एक मेजर सेलिंग, मेजर सेलिंग आ सकती है Banknifty में। Banknifty में मेजर सेलिंग आ सकती है और उसका मेन टारगेट रहता है forty three thousand three sixty five. Then till the time go self made. Thank you.